तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं सारे लोग? यार आप लोगों को पता है कि आप लोगों का GATE एग्जामिनेशन हो चुका है, ठीक है, और आप में से बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिन्होंने GATE एग्जामिनेशन के बाद मुझसे कनेक्ट किए, और उन लोगों का सबसे पहला और सबसे बड़ा क्वेश्चन जो था या सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो था वो ये था कि सर वाइल preparation हमने कंसेप्ट पे बहुत ज़्यादा फोकस किया, ठीक है, वाइल preparation हमने हमने क्वेश्चन प्रैक्टिस पे बहुत ज़्यादा फोकस किया, और फिर भी सर हम GATE एग्जामिनेशन में बहुत अच्छा रैंक लेके नहीं आ रहे। सर इसका क्या रीज़न है? तो मैंने आपसे पूछा कि जब जब क्योंकि आप लोगों के पास तीन घंटे का समय था जब मैं आपसे बात कर रहा था, और जब हम क्लास में भी क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे थे, वेदर हम यूट्यूब पे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे थे, तो सबसे बड़ा जो आप लोगों के लिए फ्लॉ है वो ये कि आप कौन सा कैलकुलेटर यूज कर रहे थे। तो ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनका सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन की वजह से बहुत ज्यादा समय बर्बाद हुआ है GATE 23 में। और इस कारण मैं ऐसा बोल सकता हूं कि अगर वो स्टूडेंट टॉप 200, टॉप 300 में हो सकते थे तो उसकी वजह से वो 1000 के बाहर है, कुछ लोग 1500 पे हैं, कुछ लोग और भी पीछे हैं। रीजन बीइंग क्योंकि क्वेश्चन तो सॉल्व हुआ, क्वेश्चन का कंसेप्ट भी पता था, लेकिन कुछ लोगों का क्वेश्चन सॉल्व लेट हुआ या कुछ लोगों की कैलकुलेशन मिस्टेक बहुत ज्यादा हुई, क्योंकि ये वो वर्चुअल कैलकुलेटर है जो कि आपको GATE एग्जामिनेशन में देखने को मिलता है। और अगर आप एक नए एस्पिरेंट है जो GATE 24 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो ये आप लोगों के लिए मेरा सजेशन है कि आप लोगों को जितने भी क्वेश्चन आज के बाद सॉल्व करने हैं वो वर्चुअल कैलकुलेटर पर सॉल्व करने हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ये वर्चुअल कैलकुलेटर कहां मिलेगा, तो आप गूगल पे सिर्फ टाइप करिएगा वर्चुअल कैलकुलेटर GATE एग्जामिनेशन, तो आपको मिल जाएगा। वहां से आप इसको डाउनलोड करके उसी से प्रैक्टिस करना स्टार्ट करिएगा, क्योंकि यही एक मिस्टेक है जिसने बहुत सारे स्टूडेंट के करियर पे अफेक्ट किया है, या करियर ना बोलूं तो इवन GATE exam पे तो बहुत अफेक्ट किया है। तो मैं चाहता हूं कि अगर आपने स्टार्ट कर लिया preparation GATE 24 के लिए, तो इस मिस्टेक को मत दोहराइएगा, ठीक है। ये आपको शुरू में कोई नहीं बताता है, ये जब बात होना आ जाती है, जब एग्जाम आने लग जाती है, तब आपसे बात की जाती है कि अरे प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करो, वर्चुअल कैलकुलेटर पर प्रैक्टिस करो। तो ये मैं स्टार्टिंग में आप लोगों को सजेशन देना चाहता हूं कि अगर आप GATE 24 के लिए preparation करना स्टार्ट कर दिए तो वर्चुअल कैलकुलेटर को मिस मत करिए। वर्चुअल कैलकुलेटर को अपने डेली लाइफ में लाइए, डेली रूटीन में लाइए। कुछ भी कैलकुलेट करना है तो वर्चुअल कैलकुलेटर से करिए, ताकि आप लोग बहुत यूज टू हो जाओ कैलकुलेटर के साथ कि अगर आपको किसी पावर फंक्शन में बात करनी है, ई टू द पावर में बात करनी है, लॉग फंक्शन में बात करनी है, तो आप इजीली देख पाओ और क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओ। तो ये मेरा सजेशन है। ऐसे ही और भी सजेशन आपकी preparation को लेकर मैं आप लोगों को देता रहूंगा कि आप कैसे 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 सारी चीजों को प्रिपेयर कर पाएंगे, और फिर मेरे साथ अपनी preparation जर्नी को स्टार्ट कीजिए प्रचंड बैच में, ठीक है। Till then bye bye, thank you so much and love you all.